Hi guys, welcome back to our channel hot and sweet Rasoi. आज की रेसिपी है मखमली पनीर की, जो कि अगेन Navratri special recipe है। आप इसको नॉर्मल डेज़ में भी बना सकते हो प्याज और लहसुन ऐड करके, तो मैं इसके बारे में भी आपको आगे बता दूंगी। सबसे पहले तो हम यहाँ पर ले लेंगे 200 ग्राम पनीर। इसको मैंने बड़े बड़े क्यूब्स में काट के रखा है। पैन में हम ऐड करेंगे बस आधी चमची घी, और जब ये घी अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसको हम इसमें पनीर ऐड करके हाई फ्लेम पर पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। मीडियम या लो फ्लेम पे पनीर फ्राई मत करना, इससे पनीर से पानी रिलीज़ हो जाता है और पनीर थोड़ी जो है वो च्यूई हो जाती है। तो बस 1 मिनट आपको लगेगा इस तरह का कलर लाने में। ये पनीर को हम निकाल लेते हैं। और अब पनीर मखमली बनाने के लिए जो कुछ भी चाहिए मैं एक एक करके दिखा दूंगी। 200 ग्राम फ्राई किए हुए पनीर है मेरे पास। साथ ही हम ले लेंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर काट के, और यहाँ पर मैंने आधा कप फ्रेश क्रीम लिया है। आप दूध पर की छाली या मलाई यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जैसे कि अदरक, आधे इंच के अदरक को मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है। 2 हरी मिर्ची है और सिर्फ एक तेज पत्ता चाहिए आपको। साथ ही 1 कप यहाँ पर दूध हम ले लेंगे। 12 से 13 काजू ले लेंगे। ये है 1 टेबलस्पून खसखस। कुछ गरम मसाले जैसे कि 2 हरी इलायची, 3 लौंग, 1 स्टार, 1 टीस्पून हम ले लेंगे कसूरी मेथी, 1 चमची धनिया पाउडर और आधी चमची लाल मिर्चों का पाउडर। यहाँ पर 1/4 चमची हल्दी पाउडर है और गरम मसाला भी 1/4 चमची ही है। ज़ीरा 1/4 चमची। तो चलो शुरू करते हैं पनीर मखमली बनाना। तो 2 टेबलस्पून हम घी ले लेते हैं। आप इसको ऑयल में भी बना सकते हो, लेकिन ये नवरात्रि के लिए स्पेशली मैं बना रही हूँ तो घी में बना रही हूँ। यहाँ पर ज़ीरा ऐड कर देना है आपको, और साथ ही हम जो गरम मसाले थे वो भी हम ऐड कर देंगे। तो अब फाइनली ऐड करना है तेज पत्ते। इनको 30 सेकंड तक क्रैकल होने तक पकाना है। और अगर आप नॉर्मल डेज़ के लिए बना रहे हो तो यहाँ पर 1 प्याज और 3-4 कली लहसुन की भी ऐड कर देना। अदरक और मिर्ची तो जैसे ऐड किए वैसे करना ही है आपको। 1 से 2 मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पर भून लीजिए और फाइनली टमाटर ऐड कर देना है चॉप किए हुए। अब डालेंगे काजू और साथ के साथ ही हम ऐड कर देंगे खसखस। इन सब को करीबन 1 से 2 मिनट तक हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। मीडियम टू लो भी आप कर सकते हो, अगर जलने लग जाए तो लो कर देना फ्लेम। और 1 से 2 मिनट बाद इसमें हम ऐड कर देंगे आधा कप दूध।
चला लेते हैं एक बार। और अब इनको हम लो फ्लेम पर ढक के पूरे 5 मिनट तक के लिए पकने देंगे, या जब तक दूध रिड्यूस नहीं हो जाता। तो अब हो चुके हैं पूरे 5 मिनट और 5 मिनट में आप देख सकते हो दूध बहुत हद तक रिड्यूस हो चुका है। थोड़ा बहुत जो मॉइस्चर आपको इसमें दिख रहा है उसको आप चलाते हुए सुखा लो। और अब फ्लेम को आप ऑफ करके इस मिक्सचर को ठंडा होने तक के लिए छोड़ दो। जब एक बार मिक्सचर ठंडा हो जाए तब हमें बनाना है इसका पेस्ट। तो हम मिक्सचर पॉट में ऐड कर देंगे इसको और साथ के साथ इसको पेस्ट बनाने के लिए थोड़ा सा हम इसमें दूध ऐड कर देते हैं। आपको इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाकर रेडी करना है। अगर थोड़े बहुत आपको लगे कि ये दरदरा सा है तो आप इसको एक बार छान भी सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जो पेस्ट बनाया है ये काफ़ी फाइन बनकर रेडी हुआ है, तो मुझे छानने की ज़रूरत नहीं है। अब कढ़ाई में हम ऐड कर देंगे दोबारा से 2 टेबलस्पून घी और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करने वाले हैं, जैसे कि धनिया और लाल मिर्ची पाउडर। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना क्योंकि ये सूखे मसाले हैं तो बहुत जल्दी से ये जलने लग सकते हैं। इनको एक बार आप मिला लो और मिलाने के साथ ही इसमें ऐड कर देना हल्दी पाउडर। इनको भी एक बार मिला लो। बस 30 सेकंड तक ही आपको इन सूखे मसाले को पकाना है। बस 30 सेकंड बाद हमारे तैयार किए हुए पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। और इन मसालों को आप लगातार चलाते हुए भूनना क्योंकि इसमें काजू भी डला था तो ये नीचे से जल सकता है, इसलिए आप इसको चलाते रहना साथ के साथ। अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे जो मिक्सर पॉट में थोड़े बहुत मसाले लगे हुए थे, पानी के साथ साफ करके आप उसको भी ऐड कर दो इसके अंदर। और 2 से 3 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर आप इसको भून लो, लगातार चलाते हुए भूनना। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा टेस्ट के लिए सेंधा नमक। आप नॉर्मल डेज में बना रहे हो तो नॉर्मल सॉल्ट भी डाल सकते हो। इसको भी चला लो। यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला है, बस 2 चुटकी के करीब। मिक्स कर लो इनको भी। हाफ चमची चीनी यहाँ पर मैंने ऐड किया, ये मैं शुरू में आपको बता नहीं पाई, भूल गई थी शायद, तो ये चीनी ज़रूर ऐड करना, आधी चमची आप। तो ऑयल भी अच्छे से सेपरेट होने लग चुका है। अब यहाँ पे फ्रेश क्रीम ऐड कर देते हैं, इनको भी मिला लो। फ्लेम को आप लो ही रखना जिससे कि मसाले हमारे जले नहीं। पनीर ऐड कर देंगे हम। बीच बीच में आप मसालों को चलाते भी रहना। और कसूरी मेथी भी ऐड कर देते हैं यहाँ पर। फाइनली ऐड कर देंगे इसमें हम दूध। दूध आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, यानी अगर आप ज़्यादा गाढ़ी ग्रेवी चाहते हो तो कम दूध ऐड करना, पतली ग्रेवी चाहते हो तो थोड़ा ज़्यादा दूध ऐड कर लेना। तो एक बार इसको और ढक देते हैं 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर, ताकि हमने जो बाद में मसाले वगैरह ऐड किए हैं वो सारा फ्लेवर एक दूसरे में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। ढंटड़े, मखमली पनीर रेडी हो चुकी है। इस तरह की और भी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल Hot&Sweet Rasoi को सब्सक्राइब करना मत भूलना। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आप तक ज़रूर पहुँचे।
Bye friends.